Hello friends, welcome to my study time. आज के इस वीडियो में हम एक पोएम को डिस्कस करेंगे। पोएम का नाम है Self Portrait. इस पोएम को AK Ramanujan जी ने लिखा है। हालांकि ये एक छोटी सी पोएम है लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट पोएम है। तो चलिए आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड शेयर कर दीजिए। Self Portrait, इस पोएम को फर्स्ट पर्सन नैरेटिव में लिखा गया है और ये एक इंट्रोस्पेक्टिव पोएम है। इंट्रोस्पेक्टिव यानी कि आत्मनिरीक्षण करने वाला पोएम। इस पोएम में पोएट खुद का जो आइडेंटिटी है उसे ढूंढ रहे हैं। उन्हें लगता है कि उनका जो आइडेंटिटी है, उनका जो परिचय है वो खो गया है, इसीलिए खुद का जो आइडेंटिटी है उसे ढूंढ रहे हैं इस पोएम में। इस पोएम का जो नेम है Self Portrait. Self Portrait उन सभी सेंसिटिव इंडिविजुअल को रेफर करता है जो लोग अपने आप को ढूंढ रहे हैं, यानी कि जो लोग अपने आप को समझ ही नहीं पा रहे हैं, जो लोग अपने आप को लो फील कर रहे हैं, उन सभी लोगों के लिए ये पोएम है। I resemble everyone but myself, ये पोएम का फर्स्ट लाइन है और ये एक पैराडॉक्सिकल स्टेटमेंट है। इसका मतलब ये है कि पोएट यहाँ पर खुद का जो आइडेंटिटी है उसे ढूंढ रहे हैं। वो जब खुद को देखते हैं उन्हें लगता है कि वो बाकी दूसरों के जैसा दिख रहे हैं, ना कि अपने जैसा, इसीलिए वो खुद का जो आइडेंटिटी है उसे ढूंढ रहे हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता देता हूँ, पोएट ने जब ये पोएम लिखा तब वो अमेरिका में थे और वो अमेरिका के सिटीजन्स हो गए थे, क्योंकि उन्होंने पाँच साल से भी ज़्यादा समय तक अमेरिका में रहा था। पोएट जब खुद को देख रहे हैं उन्हें लगता होगा कि वो अंदर से तो एक भारतीय हैं, एक इंडियन हैं, लेकिन इतने दिनों से अमेरिका में रहने की वजह से वो जब खुद को देखते हैं वो बाकी अमेरिकन की तरह खुद को पाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। I resemble everyone but myself and sometimes sees in shop windows despite the well known laws of optics the portrait of a stranger, date unknown, often signed in a corner by my father. Optics का एक लॉ है, जब मिरर के सामने कुछ भी चीज़ें रखोगे तो मिरर में उसी चीज़ का एक रिफ्लेक्शन इमेज क्रिएट होगा। लेकिन पोएट यहाँ पर हमें बता रहे हैं कि जब वो शॉप के विंडोज़ में जो मिरर लगा हुआ होता है वहाँ से जब खुद को देखते हैं तो वो एक स्ट्रेंजर को सामने पाते हैं। वो खुद का इमेज नहीं देख पाते हैं, वो एक स्ट्रेंजर का इमेज होता है।
पोएट जब उस मिरर को देखते हैं, एक स्ट्रेंजर का पोर्ट्रेट वहाँ पर दिखाई देता है और उस पोर्ट्रेट के नीचे एक साइन होता है जो कि पोएट के फादर का होता है और उसके नीचे एक डेट लिखा हुआ होता है और वो डेट भी अननोन है यहाँ पर। तो इसका मतलब ये है कि जब पोएट देखते हैं तो वो तो उनके पिता का साइन है, लेकिन वो जो पोर्ट्रेट है वो एक स्ट्रेंजर का है। अब हम पोएम को डिटेल में समझते हैं। पोएट यहाँ पर बताना चाहते हैं कि एक इंसान का कई सारे रूप होते हैं। जैसे कि हम कुछ दोस्तों के साथ मिलते हैं तो उनके सामने हमारा कुछ कैरेक्टर कुछ अलग होता है, घर में कुछ अलग होता है, बाहर कुछ अलग होता है। तो ऐसे एक इंसान का बहुत सारे इमेज होते हैं, बहुत सारे पोर्ट्रेट होते हैं। यहाँ पर पोएट का जो सिचुएशन है, पोएट एक भारतीय हैं, एक इंडियन है, लेकिन इतने दिनों से अमेरिका में रहने की वजह से उनका जो वेशभूषा है वो अमेरिकन लोगों की तरह हो गया है, लेकिन कहीं ना कहीं उनके अंदर अभी भी वो इंडियन जिंदा है, वो एक भारतीय नागरिक है, वो बात उनके अंदर कहीं ना कहीं जिंदा है। इसीलिए जब वो खुद को मिरर के सामने देखते हैं तो उन्हें एक स्ट्रेंजर दिखाई देता है, लेकिन वो जो इंडियन है वो उसे वो ढूंढ नहीं पाते हैं। कहीं ना कहीं पोएट के अंदर एक भारतीय सभ्यता का जो इंसान है वो जिंदा है, इसीलिए पोएट उस भारतीय इंसान को ढूंढ रहे हैं उन अमेरिकन लोगों के बीच, और इसीलिए पोएट को लगता है कि उनका जो आइडेंटिटी है वो उन अमेरिकन लोगों के बीच खो गया है। पोएट जब खुद को देखते हैं तो उन्हें लगता है वो बाकी दूसरों के जैसा दिख रहे हैं। पोएट जब उस मिरर में देखते हैं खुद को तो वहाँ पर नीचे एक साइन होता है जो कि उनके पिता का होता है, लेकिन वो जो पोर्ट्रेट होता है मिरर में वो किसी स्ट्रेंजर का होता है। तो इसका मतलब यह है कि पोएट के जो पूर्वज थे वो सब भारतीय थे, लेकिन पोएट इतने दिनों तक अमेरिका में रहने की वजह से उनका जो इंडियन आइडेंटिटी है, यानी कि वो एक भारतीय थे, वो धीरे-धीरे खो चुका है। इसीलिए जब पोएट उस पोर्ट्रेट को देखते हैं वहाँ पर एक स्ट्रेंजर दिखाई देता है, ना कि वहाँ पर पोएट का तस्वीर दिखाई देता। इसीलिए पोएट चाहते हैं कि उनका जो इंडियन आइडेंटिटी है कि वो एक भारतीय हैं, दिल से वो एक भारतीय हैं, वो कहीं ना कहीं खो गया है, इसीलिए पोएट उस आइडेंटिटी को ढूंढ रहे हैं। I hope ये पोएम आपको अच्छा लगा होगा। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए and my study time YouTube channel को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.